नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Realme 12 Pro 5G vs Vivo V29 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो 12 Pro 5G में 6.36 इंच जब की V29 5G में 6.46 इंच की लेंग्थ मिलती है विड्स की बात करें तो 12 Pro 5G में 2.91 इंच जब की V29 5G में 2.93 इंच की विड्स मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो 12 Pro 5G में 0.34 इंच जब की V29 5G में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो 12 Pro 5G में 190 ग्राम्स जबकि V29 5G में 186 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है चलिए अब हम डिस्पले की तुलना करते हैं डिस्पले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही AMOLED की डिस्पले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो 12 Pro 5G में 20.1 रेशियो 9 जबकि V29 5G में 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्पले साइज की बात करें तो 12 Pro 5G में 6.7 इंचस जबकि V29 5G में 6.78 इंचस मिलती है डिस्पले रेसलूशन 12 Pro 5G में 8080 x 2412 px FHD+, और V29 5G में 1260 x 2800 px FHD+, मिलता है स्क्रीन तो बादी रेशियो 12 Pro 5G में 90.68 प्रतिशत जबकि V29 5G में 90.89 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो 12 Pro 5G में 394 प्रति इंच जबकि V29 5G में 453 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्पले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो 12 Pro 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में टेली फोटो कैमरा देखने को मिलता है और V29 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो 12 Pro 5G में 13 different type के features मिल जाते हैं और वो 29 5G की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो 12 Pro 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और V29 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते हैं आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो 12 Pro 5G में Adreno 710 जबकी V29 5G में Adreno 642 मिलता है चिप सेट की बात करें तो 12 Pro 5G में Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 और V29 5G में Qualcomm Snapdragon 778G मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में same ही 2 option देखने को मिलता है और दोनों phone में same ही 8 GB 12 GB की rain मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही दो विकल्स देखने को मिलता है और दोनों phone में same ही 128 GB 256 GB की storage मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करें तो 12 Pro 5G में Android V14 जबकी V29 5G में Android V13 देखने को मिलती है battery 12 Pro 5G में 5000 mAh जबकी V29 5G में 4600 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो 12 Pro 5G में 2 colors जबकी V29 5G में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो 12 Pro 5G में 3 variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 21,849 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 23,885 रूपीज 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 28,999 रूपीज में मिल जाता है 5G में 8,5 और 5 नुकसान देखने को मिलता है जबकी बात करें Vivo V29 5G की तो उसमें 8,5 और 8 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में V29 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो V30 Pro 5G है, दुसरा Samsung Galaxy A55 5G है, तीसरा वीवो Y200 Pro 5G है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो S19 Pro 5G है दो भूले